Good morning students. Today we are going to start with chapter number 21 Conjunction and Interjection. Now conjunction and interjection कुछ वर्ड्स होते हैं जो क्या करते हैं? आपके दो सेंटेंस को कंजंक्शन होता है जो दो सेंटेंस को जोड़ के जोड़ने का काम करते हैं ओके जैसे कोई भी दो सेंटेंस हैं, उनमें हम बार बार एक ही प्रोनाउन या नाउन का यूज़ करते हैं। तो उन्हें जोड़ने के लिए हम क्या करते हैं, उन सेंटेंस को छोटा बनाने के लिए हम कंजंक्शन का यूज़ करते हैं। ओके इंटरजेक्शन का हम यूज़ करते हैं जब हमें कोई भी एक एक्सप्रेशन लगाना होता है सेंटेंस में, उसको, उसे ज़्यादा प्रभावशाली बनाने के लिए, उसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाने के लिए। ओके now सबसे पहले हम पढ़ेंगे कंजंक्शन ओके अब यहाँ पे देखिए पिक्चर में। The Christmas carnival has many food stalls it has many toy stalls. It has a play area for children. It does not have a trampoline. Then it is, I won't go there. They don't have the trampoline. What a pity. Okay. Now यहाँ पे हम बात किसके बारे में कर रहे हैं? क्रिसमस कार्निवल के बारे में। ओके सो यहाँ पे क्रिसमस कार्निवल के बारे में एक पैराग्राफ लिखा हुआ है जो आपने पढ़ा राइट now देखिए सेकंड पैराग्राफ में हमने कैसे लिखा है? The Christmas carnival has many food and toy stalls okay तो इसमें हमने क्या लिखा था? Food stalls it has many toy stalls तो हमने क्या कर दिया? मैनी को कॉमन रख के फ़ूड एंड टॉय स्टॉल एक साथ एक ही सेंटेंस में लिख दिया राइट एंड सेकेंड सेंटेंस में देखिए it has a play area for the children तो हमने ये सेंटेंस सेम रखा but does not have a trampoline but हमने सेकेंड सेंटेंस को जोड़ के क्या कर दिया? But does not have a trampoline तो इससे क्या होगा? हमारे नंबर ऑफ़ सेंटेंसेस कम हो गए कंजंक्शन का यूज़ करके। I won't go there मैं वहाँ क्यों नहीं जाती? Because they don't have trampoline तो हमने ये दो सेंटेंस में लिखा है। लेकिन ये आपको बहुत ही अच्छा और जब हम कंजंक्शन का यूज़ यूज़ करते हैं तो हमें ये मीनिंग बहुत अच्छा देता है। जैसे कि I won't go there because they don't have it trampoline के बारे में हम बात करें तो हमने इट लगा दिया। What a pity ठीक है? ये चीज़ समझ में आई? तो यहाँ हमने जो कंजंक्शन यूज़ कर रहे हैं दो सेंटेंस को आपस में जोड़ने के लिए वो क्या है? And but and because राइट? एंड तो हम तब यूज़ करते हैं जब हमें दो चीज़ें साथ में बोलनी होती है, जैसे कि Ravi is reading and Raveena is reading. So हम ये बोल सकते हैं रा-, अ, Ravi and Raveena are reading, right? Same है ना, क्योंकि दोनों सेम काम कर रहे हैं तो हम साथ में बोल सकते हैं। बट हम तब यूज़ करते हैं जब हमें कोई एक्सेप्शन डालना होता है कि उनके पास प्ले एरिया तो था लेकिन वहाँ पे क्या नहीं था, ट्रैम्पोलिन नहीं था। एंड because हम तब लगाते हैं जब हमें वहाँ पे जाने ना जाने का रीज़न देना होता है, ठीक है। तो आपको कंजंक्शन का यूज़ तभी आएगा जब हमें आपको उन कंजंक्शन का मतलब पता होगा। नाउ यहाँ पे पैराग्राफ देखिए। By using words such as and, but and because to join two sentences, the description becomes more readable, easy to ears. Okay, अब सॉरी, easy on ears. तो इसका मतलब है कि जब हम वो इन वर्ड्स का यूज़ करते हैं जो क्या है एंड, बट एंड because का, तो दो सेंटेंस को ज्वाइन करने के लिए, तो वो काफ़ी अच्छे से हम पढ़ सकते हैं और हमारे ईयर्स को भी अच्छा लगता है सुनने में। Such words are called conjunction. और उन वर्ड्स को हम क्या बोलते हैं, conjunction. They allow for more natural flow in the use of language. और ये क्या करता है, हमें अलाउ करता है नेचुरली बोलने में जब भी हम इस लैंग्वेज का यूज़ करते हैं। ओके, यहाँ तक समझ में आया कंजंक्शन क्या होते हैं। नाउ अब हम देखेंगे एक्सरसाइज ए। इसमें क्या बोला है, underline the conjunction in the following sentence. Now आपको इन सेंटेंस में कंजंक्शन फाइंड करना है। पहला सेंटेंस मैं आपको करके बताऊंगी, rest you have to do it, okay, in your book. Now first sentence क्या है, you must eat a balanced diet if you don't want to fall ill. तो ये क्या है, दो सेंटेंस से बना है। You must eat a balance diet, balance diet, फिर full stop, then you don't want to fall ill. तो हमने क्या है, एक रीज़न दे दिया, तो इसमें इफ़ क्या है आपका, कंजंक्शन है। तो आप इफ़ को क्या कर लेंगे, अंडरलाइन कर लेंगे, बाकी सारे आपको बुक से करने हैं। इसी तरह आपको दो सेंटेंस अलग-अलग करके देखना है एंड जो वर्ड उन्हें जोड़ रहा है उसको क्या करना है, अंडरलाइन करना है, जैसे कि यहाँ पे इफ़ था। Now proper use of conjunction. Some of the most common conjunction in the English language are and, because, but, if and so. ठीक है, तो ये पांच क्या है, बहुत ही कॉमन है, जो हम कुछ यहाँ पे जो पढ़ेंगे वो बहुत ही क्या है, कॉमन है, जो हम हमेशा यूज़ करते हैं। फर्स्ट क्या है, एंड।
Join two words or sentence that have a common thought. तो जो एंड होता है वो दो सेंटेंस, दो उन सेंटेंस को ज्वाइन करता है जिनका सेम थॉट होता है। जैसे कि राम भी पढ़ रहा है, सीता भी पढ़ रही है, ठीक है, और राम भी लिख रहा है, सीता भी लिख रही है, तो तब हम उनका क्या है, सेम थॉट है, पढ़ने का थॉट है, किसी का लिखने का थॉट है, राइट। तो जब दो पर्सन के सेम थॉट होते हैं तो हम लगाते हैं and. For example Nihil and Soham are writing, क्योंकि दोनों लिख रहे थे तो हमने क्या लगाया, and. Okay, now the second one is but. Join two contract, uh, contrasting words और सेंटेंस। नाउ जो दो ऑपोजिट सेंटेंसेस होते हैं ये उन्हें ज्वाइन करता है। जैसे मुझे क्या है, मुझे चॉकलेट्स अच्छी लगती हैं, बट अगर मुझे डायबिटीज़ हुई तो क्या है, मैं उसे खा नहीं पाऊँगी। तो चॉकलेट्स, अब मैं बोलती हूँ इट इज़ डिलीशियस, ठीक है, but I can not eat it. तो ये क्या है, दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी हैं कि मुझे पसंद है, बहुत ही टेस्टी है, बट मैं उसे खा नहीं सकता, ठीक है। तो ये क्या है, आपस में बिल्कुल अलग-अलग जा रहे हैं, तो इसलिए हम क्या यूज़ करते हैं यहाँ पे, बट का यूज़ करते हैं। Now if, join two words और sentence in order to show a condition. अब इफ़ हम तब यूज़ करते हैं जब हमें कोई कंडीशन लगानी होती है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, you must eat a balance diet, हमें एक बैलेंस डाइट खानी चाहिए अगर हमें बीमार नहीं पड़ना है तो। तो ये क्या है, कंडीशन लगा देता है ना कि अगर तुम्हें बीमार नहीं पड़ना तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, बैलेंस डाइट खानी ही पड़ेगी। अब यहाँ पे देख लीजिए, I will sing if you play the guitar, मैं तभी गाना गाऊंगी जब तुम गिटार बजाओगे, राइट। नाउ और join two words और sentence wherever whenever there is a choice. और तब लगाते हैं जब हमें दो चॉइस दी गई है। जैसे कि कभी-कभी मम्मी पापा क्या पूछते हैं, आपको कौन सी मूवी देखनी है, आपको थ्री इडियट्स देखनी है या फिर हैरी पॉटर देखनी है। तो जब हमें चॉइस दी जाती है, आपको स्टार, अ, फाइव स्टार खानी है, आपको डेयरी मिल्क खानी है, तो जब आपको चॉइस दी जाती है दो चीज़ों की, तो आप क्या करते हैं, और का यूज़ करते हैं। जैसे कि which movie do you want to watch, Three Idiots और हैरी पॉटर। तो यहाँ पे क्या आपको दो ऑप्शन दिए हैं, इसलिए हमने और का यूज़ करा। Now because, join two words और sentence to show a motive for something. Now because हमें तब शो करता है जब हमें किसी को मोटिव देना होता है, ठीक है? जैसे कि they can not be here in time because they are stuck in traffic. तो आप कभी किसी गेस्ट से बोलते हैं जब आपके मम्मी पापा बाहर गए होते हैं कि वो लोग टाइम पर नहीं आ पाएँगे क्योंकि उनकी गाड़ी ट्रैफिक में फंस गई है, ठीक है? तो यहाँ पे क्या आप मोटिव देते हैं अपने गेस्ट को, ठीक है? Now and the last one is so. Join two words और sentence to show a result of something. जब भी हमें किसी चीज़ का हमें रिजल्ट देना होता है तो हम क्या करते हैं, सो लगाते हैं। For example, Androcles has saved the lion so the animals did not attack him. अब एंड्रोसेल ने क्या करा, उसने लॉयन को बचाया ताकि उस पर जानवर अटैक ना कर सकें। कई बार क्या होता है, कोई पपी वगैरह होता है उसे हम अपने घर ले आते हैं ना, ताकि दूसरे जानवर उसे परेशान ना कर सकें। तो अब हम क्या लगाएँगे, सो लगाएँगे जब हमें किसी चीज़ का रिजल्ट बताना होता है। ओके, जैसे कि कभी आपके एग्ज़ाम होते हैं तो आपके मम्मी पापा क्या करते हैं, टीवी बंद कर देते हैं ताकि तुम पढ़ सको, ठीक है? They close the TV so that you can study. Okay, so हम इधर भी क्या कर रहे हैं, सो का यूज़ दे रहे हैं क्योंकि हमें रिजल्ट बताना होता है। ओके, now B exercise देखिए, join the sentences using conjunction given in the bracket. Now हमें इन ब्रैकेट्स को, ब्रैकेट से क्या करना है, हमें यहाँ पे इन वर्ड्स का यूज़ करके दो सेंटेंस, मतलब दो सेंटेंस को ज्वाइन करते हुए एक सेंटेंस बनाना है, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट क्या है, शी, अब मैं आपको फर्स्ट तो बता दूंगी, बाकी सारे आपको बुक में करने हैं, ठीक है। Now see she slept the whole day yesterday, मतलब वो पूरे दिन कल सोई थी। She ended up with the headache, और फिर उसको क्या हो गया, बुखार, हेडेक हो गया, मतलब सर दर्द हो गया। नाउ हम इसे लिखेंगे क्या, she slept the whole day yesterday so she ended up with an headache, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ फुल स्टॉप को हटा के क्या लगा देंगे, सो लगा देंगे। ओके, सिर्फ आपको, और यहाँ पे क्या करेंगे, येस्टरडे से पहले, येस्टरडे के बाद में कॉमा एंड फिर क्या लगाएंगे, सो लगा देंगे। येस्टरडे के बाद में कॉमा एंड फिर सो लगा देंगे। She ended up with the headache. Okay, बाकी का पार्ट आपको खुद करना है बुक में, बुक पे, ठीक है। पहले तो बुक में करना है आपको एंड then आपको कॉपी में भी करना पड़ेगा ये।
ओके, और कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे हाथों हाथ पूछ लेंगे। ओके, नाउ अब हम पढ़ेंगे इंटरजेक्शन, राइट। अब इंटरजेक्शन क्या होते हैं? Words which express extreme positive और एक्सट्रीम नेगेटिव। तो जब हम खुश होते हैं तो हम क्या होते हैं? हैप्पी होते हैं। लेकिन जब हम सैड होते हैं तो हम क्या, सॉरी, जब हम बहुत ही दुखी होते हैं तो हम सैड होते हैं। तो ये तो क्या है? नॉर्मल पॉजिटिव इमोशन और नेगेटिव इमोशन होते हैं। लेकिन जब हम बहुत खुश होते हैं तो हम कैसे होते हैं? बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। और जब हम बहुत दुखी होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, राइट। तो उन सिचुएशन में हम क्या करते हैं? इंटरजेक्शन का यूज़ करते हैं। जब बहुत ही ज़्यादा वाली सिचुएशन होती है ना किसी चीज़ में, जैसे हमें कोई ड्रेस बहुत अच्छी लगती है, हमें कोई खाना बहुत अच्छा लगता है, हमें कोई चीज़ बहुत ज़्यादा गंदी लगती है, हमें बहुत दर्द होता है, तो जब भी कोई बहुत वाली सिचुएशन आती है, एक्सट्रीम सिचुएशन, तब हम क्या होता है, हम इंटरजेक्शन का यूज़ करते हैं। It is easy to identify them as they and always end with an exclamation mark. और उन्हें पहचाना बहुत ईजी होता है क्योंकि वो हमेशा इस सिंबल के साथ क्या होता है, एंड होते हैं। अब हम क्या करेंगे, इनके एग्जाम्पल देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल वाओ, जब हमें बहुत अच्छी चीज़ लगती है ना, जैसे हम मैजिक वगैरह देखने चाहते हैं, तब हमें, हम कैसे करते हैं, जादूगर को देख के wow, that is pure magic. ये क्या है, बहुत ही प्योर मैजिक है, जादू है। Oh no you lost the race again. जब भी हम मैच ख़त्म होता है और हम इंडिया हार जाती है तो हम क्या करते हैं, oh no India lost the match. तो इसी तरह ये बहुत ही क्या होती है, एक्सट्रीम इमोशंस होते हैं जो किससे एंड होते हैं, हमेशा एक्सक्लेमेटरी मार्क से। तो जब भी आपको इंटरजेक्शन को फाइंड करने का पूछा जाए तो क्या आप देखेंगे, ऐसे वर्ड्स ढूंढेंगे जो बहुत ही अलग होते हैं। Okay, in the first sentence the word wow suggest a sense of wonder और surprise, and the second sentence on the other hand has oh no suggest a sense of sadness और डिसअपॉइंटमेंट। ओके, सो अब हम कुछ और वर्ड्स पढ़ेंगे। Hello, now expression of greeting, ये क्या करता है, ग्रीटिंग के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि hello how have you been, ठीक है, तुम कैसे हो। Now hurray, exclamation of celebration, जब भी हम, सॉरी हुरे, मतलब जब भी हमें सेलिब्रेट करना होता है, hurray we won, we are best. Now hush, जब भी हमें चुप करना होता है किसी को, expression of keeping quiet, hush the baby is sleeping. Oh, then oh, expression for grief और surprise, oh I don't see you come in. Okay, जब हम सरप्राइज हो जाते हैं ना, कोई आने वाला नहीं होता उस टाइम पर और कोई आ जाता है अचानक। Ouch, expression of pain, ouch my finger came in the door. जब भी आपके फिंगर पे लग जाती है, आपकी फिंगर डोर में आ जाती है तो आप बोलते हैं ouch. Then what, expression of surprise and anger, जब भी आप गुस्से में कोई चीज़ में बोलते हैं, जैसे कि what you won the story writing, जैसे कि what you won the story writing competition. ठीक है, सरप्राइज या फिर एंगर में बोलते हैं जब हम ये चीज़, ठीक है। Now wow, expression of surprise और एप्रिसिएशन, जब हम किसी को एप्रिशिएट करते हैं, जैसे कि wow that dress look so good on you. Okay, now आपकी सी एक्सरसाइज है, match the interjection in the first column with the rest of the sentence. अब हमें इंटर, इन इंटरजेक्शन को क्या करना है, इन सेंटेंस से मिलाना है। ओके, सो फर्स्ट हम करके दिखाते हैं, बाकी आपको बुक में करने हैं। स्टॉप, अब स्टॉप हम कब बोलेंगे, I know where you are hiding, तो हम हाइडिंग के लिए तो स्टॉप बोलेंगे नहीं। Stop you are ringing the wrong bell. Okay, तो हम ये कब बोलेंगे, जब हम गलत घंटी बजा रहे होंगे। ओके, बाकी सारे आपको खुद करने हैं। Now do remember that, अब क्या पढ़ेंगे, डू रिमेंबर दैट। इसमें क्या है, words that join two और more words and sentences are called conjunction. जो दो वर्ड्स या दो सेंटेंस को ज्वाइन करते हैं उन्हें कंजंक्शन बोलते हैं। अब कंजंक्शन कितने यूज़ करते हैं, मोस्टली कौन से होते हैं वो, and, because, but, ifs and so. Okay, and too, too many conjunction in a single sentence make, makes it difficult to understand. Now अगर एक ही सेंटेंस में बहुत सारे कंजंक्शन यूज़ हो जाते हैं तो उन्हें समझना मुश्किल हो जाता है, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि हम एक या दो ही कंजंक्शन यूज़ करें। Interjection express extreme emotion and feelings and always ends with exclamation mark. तो इंटरजेक्शन क्या होता है, एक्सट्रीम इमोशन और फीलिंग एक्सप्रेस करता है और हमेशा और हमेशा हम इंटरजेक्शन को एक्सक्लेमेशन मार्क के साथ यूज़ करते हैं। ओके, नाउ अब हम करेंगे लेट्स प्रैक्टिस एक्सरसाइज। इसमें क्या है, underline the conjunction in following sentences. Now आपको कंजंक्शन अंडरलाइन करना है। तो अब फर्स्ट सेंटेंस देखिए, we can watch a movie on TV और गो टू पार्क। मतलब हम या तो मूवी देख सकते हैं या फिर हम पार्क में ही जा सकते हैं। तो इसमें और है आपका कंजंक्शन। ऐसे ही आपको बाकी सारे भी बुक में करने हैं। ओके, नाउ एक्सरसाइज बी देखिए, tick the sentence where interjections have been correctly used. Now हमें उन सेंटेंस को टिक करना है जो इनके आगे हमने इंटरजेक्शन का बिल्कुल सही यूज़ करा है। जैसे कि फर्स्ट क्या है, और that's really nice of you. और हम कब यूज़ करते हैं, जब हमें बहुत अच्छी लगती है कोई चीज़, जैसे कि हम किसी छोटे से डॉगी के बच्चे या फिर किसी कैट के बच्चे को देख के बोलते हैं। तो ये क्या है आपका बिल्कुल सही सेंटेंस है, तो यहाँ पे आएगा आपका टिक। ओके, एंड बाकी आपको बुक में करने हैं। So this completes your chapter number 21, which is interjection and conjunction. Okay, and if you have any doubts then do comment on my video and let me know, or if you have my WhatsApp number then you can contact me on that. Okay, thank you and have a nice day. Bye bye.